आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट MVSD। इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या है और सारी बातें इस वीडियो में करेंगे कि ये वीडियो जीएल के लिए क्यों स्पेशल है, ये गेम जीएल के लिए क्यों आ, हम लोग ट्राई करने वाले हैं, किस तरीके से ट्राई करने वाले हैं, आ, किस प्लेयर को रोटेट करना है, कौन सी वी सी के लिए सबसे बेहतर होने वाले हैं, सारी बातें करने वाले हैं इस वीडियो में। आ, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, हाँ, कि लाइनअप के बाद जो भी अपडेट आएगा ना, फाइनल टीम लाइनअप के बाद जो भी अपडेट आएगा, कौन से प्लेयर, अगर कोई प्लेयर नहीं खेल रहे, कोई न्यू प्लेयर खेल रहे हैं, उनके बारे में सारी बातें आ, इस टेलीग्राम चैनल पे पता चलेगी। इस टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना कैसे है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन लिंक से जुड़ सकते हैं। अगर डिस्क्रिप्शन की जो वो लिंक है वो वर्क ना करें तो टेलीग्राम पे जाइए, सर्च बार पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे जाके सर्च कीजिए FANTASY EXPERT MVSD, ये हमारा चैनल है, इधर आके जुड़ जाइए। जीएल में इस गेम में हम क्या क्या करने वाले हैं सारी अपडेट इधर मिलेगी और इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि ये गेम जीएल के लिए क्यों है खास। इस वीडियो को बनाने के पीछे का मकसद है आ, कि टी टेन में इतनी बड़ी जीएल देना। ये जो जीएल है ना, ये हमारा फोकस होने वाला है। मैं आपको कहूँगा मिनी जीएल एसएल दोनों इस गेम में इग्नोर कीजिएगा। जीएल में हमारा मेन फोकस होने वाला है। आ, हम ट्राई करने वाले हैं कि ये जो प्राइज़ है ना, इस प्राइज़ के पीछे लगेंगे। इस प्राइज़ में टॉप 100, टॉप 200, 500 बेहतर से बेहतर ट्राई करने की कोशिश करेंगे। इस गेम में हमारा 200% लगा देंगे, सारी मेहनत कर देंगे, सब कुछ कर देंगे। चलिए चलते हैं, बात करते हैं दोनों टीमें अपने लास्ट गेम में क्या करके आ रही है। अगर हम बात करें दोनों टीम्स के बारे में, टी यू और TRS की टीम दोनों टीम विनिंग्स टीम है। टी यू की टीम थ्री तीन गेम में दो जीत के आ रही है, तो TRS की टीम दो में दो जीत के आ रही है। आ, उसी से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दोनों टीमें एक दूसरे के कंपैरिजन में कितनी बेहतर टीम्स है। अगर हम बात करें इन दोनों के लास्ट गेम के बारे में ना, टी यू की टीम अपना लास्ट गेम स्टेलियंस के सामने एक अच्छे खासे तरीके से जीत के आई थी। और अगर हम बात करें दूसरी टीम के बारे में तो TRS की ही टीम ने टी यू को हराया था। इनका जो last head to head game हुआ था आ, हुआ था फोर्टीन मई को, यानी कि आज कितनी है, फिफ्टीन है ना, कल ही ये गेम हुआ था उसमें। अगर बात करें टी यू के बारे में कि उन्होंने क्या किया था, ये दोनों टीम बेस्ट है अपने अपने नज़रिए में, दोनों टीम कमाल कर रही हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें टी यू के बारे में कि टी यू की टीम ने क्या किया था। अगर हम बात करें टी यू के गेंदबाज के बारे में तो शकील चौहान जो है इनके गेंदबाज, दो ओवर की गेंदबाजी में एक विकेट। अली मसूद ने भी दो ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन विकेट इनके नाम नहीं रहा। इनको ट्वेंटी प्लस की इकोनॉमी से बहुत ज़्यादा मार पड़ी थी। अनुराग सिंह दो ओवर में एक विकेट निकाला था। उसके अलावा इनके कप्तान जो है आशीष राहना ने दो ओवर में दो विकेट निकाले थे। अगर बात करें इनकी तरफ से बल्लेबाजी में शकील चौहान ओवर भी कर रहे हैं, ओपनिंग भी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक। अर्चित निगम के बारे में अगर हम बात करें, बॉलिंग नहीं कर रहे लेकिन बैटर अच्छे नज़र आ रहे हैं। अली मसूद ने बॉलिंग भी की है, साथ में बैटिंग भी कर सकते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक है। तो उसके अलावा साहिल चौहान जो है ना, इन्होंने क्या बैटिंग की है। भाई साहब मज़ा आ गया था देख के। आ, क्या ही लेवल का गर्दा उड़ा दिए बॉस, क्या ही बैटिंग की थी 78 रन 20 बॉल्स में 11 सिक्सेस, वाह। उसके अलावा नंद रियान ने 34 रन का नॉक खेला था। आ, अगर हम बात करें अब दूसरी टीम के बारे में आ, तो उन्होंने क्या किया था, आ, इनों का ही जो हेड टू हेड हुआ था ना लास्ट टाइम, वो देखते हैं। ये दोनों टीमें हाई स्कोरिंग हैं तो इन दोनों टीम्स के हम लोग मेनली जो है सबसे पहले हम लोग क्या रखेंगे, दोनों टीम्स के बैटर रखेंगे। अगर हम बात करें TRS के बारे में तो इनकी तरफ से गेंदबाजी करते हुए एमडी सोएब ने दो विकेट्स निकाले थे, दो ओवर की गेंदबाजी। पार्थ कर्ण ने दो ओवर डाले थे, जफरी ने दो ओवर डाले थे, दो ओवर इस्लाम ने डाले थे, लेकिन पटंकर ने एक ही ओवर में दो विकेट निकाले थे। अगर बात करें सामने से बैटिंग में, इस बार आयुष उम्मत ने ओपन किया था, thirty run thirty two run की शानदार इनिंग खेली। शकील चौहान ने उनके साथ ओपन किया था, ट्वेंटी टू रन बनाए। नंद रियार आए और गए। अनुराग सिंह ने एक अच्छी इनिंग खेली थी नाइनटीन रन की। साहिल साहिल चौहान कंटिन्यूस बेसिस पे क्या खेल रहा है ये बंदा। आ, सामने से अगर बात करें वहाँ से मैदुल इस्लाम ने कमाल की इनिंग खेली थी 87 रन की। आ, उसके अलावा जिसान ने 26 बनाए। उसके अलावा सारे फ्लॉप नज़र आए थे। पार्थ करने डाउन इनटू the order आके थोड़ा सा खेल लिया। अली मसूद ने तीन विकेट निकाले थे। उसके अलावा उतना कुछ खास कोई कर नहीं पाया। अभी डायरेक्ट चलते हैं DREAM11 पे, वहीं पे जाके बात करते हैं कि हमको जीएल में क्या करने वाले हैं, कौन से मस्ट पिक रहने वाले हैं और कौन से प्लेयर्स पे हम लोग रिस्क लेने वाले हैं। हम अगर हम बात करें ना कि दोनों टीम्स की तरफ से ऐसे प्लेयर जिनको हमको हर कंडीशन में रखना ही रखना है, तो वो सबसे पहले TU की तरफ से हम बात करते हैं। Ali Masood, A Chauhan bat with ball, Anurag Singh, A Rana bowling के साथ दो दो ओवर कंटिन्यूस बेसिस पे। बी वर्मा की बात करें, ये पार्ट टाइम बॉलर नज़र आते हैं, कभी विकेट निकाल लेते हैं कभी नहीं। निगम के साथ हम लोग देखेंगे। एम डी सोहेब उधर से रखने, एम इस्लाम रखने ही रखने हैं। पार्थ कर के साथ क्या हुआ था भाई लास्ट गेम में, हाँ कंटिन्यूस बेसिस पे ओवर कर रहे हैं, इनको भी रखना है। एम इस्लाम की अगर हम बात करें ना, ये वो वाला इस्लाम नहीं है भाई साहब, क्या क्या नाम है, लेकिन फिर भी इनको हम रखेंगे क्योंकि दो ओवर डाल रहे हैं। अब बात आ जाती है बचे हुए तीन प्लेयर पे। ये प्लेयर हमको ड्रॉप नहीं करने हैं। या एक सेकंड वेट कीजिएगा, एक और चौहान थे भाई, किधर गए वो चौहान जो दो ओवर डाल रहे थे, ओपन कर रहे थे, ये रहे। हाँ बस इन नौ प्लेयर्स को हमको ड्रॉप नहीं करना है। आ, पार्थ कर, H Chauhan, H Chauhan, A Masood, M Islam, A Rana, M Sohaib, Anurag Singh और एम इस्लाम। कितने ओवर कवर हुए इधर से? आ, दो ओवर, आ, साथ में दो ओवर इनके कवर हो गए, दो ओवर इनके कवर हो गए, दो ओवर इनके कवर हो गए, दो ओवर इनके, दो दो, यानी कि अगर हम बात करें ना तो हमारे TU की तरफ से हो गए दो दो चार, दो छः और दो आठ और सामने वाली टीम जो है TRS की तरफ़ से कितने ओवर कवर हुए? दो दो छः सॉरी टू से दो चार, दो छः। छः over total TRS की तरफ़ से कवर हुए हैं और TU की तरफ़ से टोटल आठ ओवर। अब बचे कितने ओवर? वहाँ से बचे हैं दो ओवर और वहाँ से बचे हैं चार ओवर। हाँ इधर से अगर हम बात करें, अब वो चार ओवर में से दो ओवर डालने वाले हैं एस जफरी एक ओवर डीन और एक ओवर डाल सकते हैं पठंकर। अगर हम बात करें वहाँ से बचे हुए ओवर तो ओबिली और बी वर्मा में से कोई आ, दोनों एक एक ओवर डाल सकते हैं या कोई दो ओवर डाल सकता है। तो इनको हम रोटेट कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि एक प्लेयर और ए निगम बैटिंग फ़र्स्ट में रख सकता हूँ मैं तो उधर से मैं जिसान को भी रख सकता हूँ। फिलहाल मैंने किसको रखा है? ए निगम को। अब वो जो लास्ट प्लेयर है ना वो हमको घुमाते जाना है। जैसे कि एक में एम जिसान रख लिए एक में पटंखर रख लिए। हाँ ये ऐसे ऐसे घुमाते जाना है क्योंकि बॉलिंग कर रहे हैं ना पार्ट टाइम। एस जफरी रख लिए एक टीम में हमने ओबिली रख लिए एक टीम में हमने उम्मत रख लिए एक टीम में हमने वर, आ, वर्मा रख ली। कितनी टीम हुई? पाँच टीम। आ, तो अब नेक्स्ट टीम में क्या कीजिए निगम की जगह आप लोग रख लीजिए एम जिसान को। अब वापस से वही घुमाइए एक में इनको एक में इनको ऐसे ऐसे घुमाते जाना है। तो ऐसे ऐसे जैस हम लोग घुमाते जाएँगे ना उस तरह से टीम क्रिएट होती जाएगी। आ, अब बारी आती है सी वी सी के लिए। सी वी सी के लिए सबसे ज़्यादा सोच विचार होने वाला है इस गेम में क्योंकि जिस तरह की बैटिंग चल रही है ना बैटर के अलावा आप लोग छाएँगे ही नहीं हम किसी और के साथ सी वी सी जाइए। क्यों छाएँगे आप लोग? बैटर इतना अच्छा आ, अच्छे लेवल की बैटिंग कर रहे हैं ना। आ, ये दो ऐसी टीम है जहाँ पे रन बन रहे हैं उसके अलावा बाकी सारी जगह पे बहुत कम रन बन रहे हैं। यानी रन ही नहीं बन रहे। एच चौहान की बात करें कंटिन्यूस बेसिस पे दो दो ओवर किए हैं साथ में बैटिंग कर रहे हैं कंटिन्यू बेसिस पे। तो इम्पोर्टेंट तो है लेकिन मैं अली मसूद के साथ सी वी सी जाने का सोच रहा हूँ और एमडी सोएब के साथ क्योंकि सेफ़ होने वाले हैं टॉप फोर में बैटिंग दो ओवर। फ़िलहाल मेरी जो टीम है ना वो मैंने एम जिसान को रखा है। फ़िलहाल मेरी ये टीम है। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन लिंक से या फिर टेलीग्राम पे जाके सर्च कीजिएगा FANTASY EXPERT MVSD। फिलहाल जो हमारे सी वी सी है ना वो हम आपको बता चुके हैं अली मसूद और एम सोएब। मैं आपको पहले ही बता दूं, चौहान चौहान कर ये अपने इस्लाम, ये सब जीएल के लिए बेहतरीन सी वी सी है। मसूद और सोएब के साथ इसलिए गया हूँ क्योंकि ओवर डाल रहे हैं और टॉप फोर में बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन ये सब भी अच्छे ऑप्शंस है जीएल में। और कुछ प्लेयर्स के बारे में मैं, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि वो भी अच्छे ऑप्शंस है, जैसे कि पटंकर भाई साहब, हाँ पटंकर हो गए, उम्मत हो गए, रियार हो गए, ओबेली वर्मा है, जफरी है और एस एल डीन को भी ट्राई कर सकते हैं। जीएल के लिए अच्छी खासी ऑप्शंस है इस गेम में। जीएल खेलेंगे और कुछ नहीं खेलेंगे हम लोग, एसएल मिनी जीएल सब कुछ इग्नोर करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ जीएल खेलने वाले हैं इस गेम में। Thank you for the watching this video, hopefully हम लोग मचाने वाले हैं।